इस जगह में क्लिश प्रेस कर देता है गव्राट की कि हमें ब्रेक अप्लाई कर नी पढ़े कि तो क्लिश प्रेस कर देनी चीलिए वह देखते वे देखिए मेरा क्लच का मूप्मेंट अकॉर्टिंग ली होगा कोई-णाज कोई सिटूशन ऐसी होती है कि कार कही ना कही से बल है अब आप देखिए क्लच ब्रेक और एक्सिनेटर का किस तरह से मैं यूज लेने वाला हूँ उसी के अकॉर्डिंग मेरे को स्पीड अपनी ध्यान रखना होगा यहां से स्लोली मूव करूंगा अपनी कार को आगे और इस पेस आप देखिए आगे से जो कार आ रही है उसकी भी स्पेस ज्यान रखनी है मेरे को और मूवमेंट भी अकॉर्डिंग ली करनी है यह देखे क्लेश प्रेस कर रहा हूं फिर रिलीस कर दी है मेरे को लगा कि हाँ फूट मूवमेंट ज़रूरी है यह पानी से निकल अब मेरे को का दी आगे यजब स्टॉप होता तो मेरे को भी स्टॉप करना पड़ता है इसले क्लश करना पड़ता ही प्लिट करनाMat किष्ट करनाуска प्रस करना नहीं पड़ता मैं ऩ PROF करेंगे कैम statement करेंगे सिक्षिज नहीं होगी तो मैं क्लच को प्रेस कर करुमा जैसे सिच्छ्ड़ेशं कि या उस तरह से ही मैं ल들이 कर रहा है method कर रहा हूं ऐसे का ररी boş देंगे तो इस पेस चैसे कारT lewn賽 कर रहा है तो इस पर सबतलों कर दूगे वाली कार थोड़ा सा स्पेस दे दे मेरे को पेस होगी है तो अब मैं मुवमेंट डिस्टार्ट कर ली हूँ अपनी कार में यहां पे देखें सिचुएशन किस तरह से मैं क्लच का कंट्रोल कर रहा हूं जब थोड़ा से ट्राफिक हो जाता है या आप देखिए अभी टूबे कार को अभी मैंने ऐसी सिचुएशन है कि स्लू मूव करना है तो मैं सेकेंड कियर अप्लाई कर लिया 20 के अप्रॉक्स स्पीड है अभी देखिए कंप्रीट स्टॉप है ब्रेक अप्लाई किया वाजियर लगाया सिचुएशन ऐसी है कि आगे का ट्राफिक के हिसाब से मेरे को अपनी कार का कर रही कर करना है कार स्पीड है की 1120 को थ Simone कर रहा हूं करके त्रकाब करना है थे कार स्लिज कर दिये आ बादा ब्रेक्ड गा लीय किया कार स्टॉर्ग 6 मेरे पर स्पेस नहीं है तो मैं स्लोल यह देखिए स्पेस क्लिएट रखूंगा यहां से लेफ्ट और राइट का जज्जमेंट लगाते वे अपनी कार को प्लच का यूज लेना ज़रूरी है क्लेट से हमारी स्पीड जो है कंट्रोल आती है अपने कार को कंट्रोल करना है ब्रेक अप्लाई करती है क्लच से क्या होता है तो इंजन ब्रेकिंग होए है यहलका साथCal यह करेए कईकी प्रेस करेंग है जैसे उल्म सूनए हो जाए कर दिए अब यहां पर आगे सिगनल है तो यहां से हम लेंगे जहां से और थोड़ा सा ट्राफिक मुझे हो सकता है मिले आगे तो मैं अकॉर्डिंग आपको दिखाऊंगा किस तरह से मैं क्लच ब्रेक का यूज लेता हूं और कार अपनी मूव करता हूं लागे से प्रम का बोना और यहां तो पैसे महां भीट की खागे आगे मेरे को मूवमेंट लीखेगा और रियली इसाज़ों हूंuster करोंन है कि ऊव्लक कि वहां वागे को देखते हैं कि आपकूंड निगे सरीक्पानी यह था थेंट है तो हमें स्पीड पे चेक रखना होगा स्पीड अम इंग्री जिक्दम से नहीं कर सकते हैं कि आप इसी प्राब्लम होती है यहां देखिए जैम सिच्वेशन होगा है का यज ऑफिध तेन पर कंड्रोल करते हैं आगे एक्ष्रेट्र के बढर्रें यूज व से कंट्रोल होता है ताकि हम Bumper to Bumper जैसे situation भी होती है तो कार को slowly move करते वे आगे किस तरह से control करते हैं अब यहां से आगे movement start हुआ है मेरे को यहां से दिख रहा है जैसी movement start होगा तो हम car को आगे बढ़ाएंगे आपको clutch का user देखे गा किस तरह से मेरा क्लश का movement होगा कि फ्रेंड मुवउवमेंट आ गया है कि लिए किया को अलका सा मुववमेंट होता बाद दीख रहा है तो हम आगे जैसे मुववमेंट स्टार्ट रोगा उसके अकॉर्ड़िंगे क्लच रिलीस किया मैंने फिर क्रेस किया ब्रेक अप्लाई करना पड़ी क्योंकि आगे मुव यहां से मिलेको लेफ्ट जाना होगा आगे situation ठीक नहीं है जोगी एक ब्लॉक है रूड तो हलका सा लेफ्ट लेते वे मैं अपनी कार को मूव करूँगा आगे signal भी है तो इस्पेस मिलेगी तो मैं कार मूव करूँगा यहां पर इस्पेस लेफ्ट में नहीं है मेरे पास लेफ्ट इंडिकेटर लगा लिया है मैंने यह देखिए यहां पर राइट में स्पेस नहीं थी तो लेफ्ट के तरफ यहां था लेफ्ट में भी कार थी तो मेरे को स्लोली मूव करना पड़ा अपनी कार को और अपर्डिंगली मैं सीच्वेशन देखने पर अपनी कार को मूव कर रहा हूं अभी यहां कंप्लीट सिग्नल है तो जैम सा लग गया है तो मैं स्लोडान रखा हूं कार को अपनी फस्ट गेर लगा रखा है क्लच प्रेस है यहां टाइमर नहीं है तो मेरे को समझ में नहीं कि अभी मेरे को क्लच रिलीस करना चीए कि नहीं चनल रिलीस कर दूंगा क्लच कर दूंगा क्योंकि हमें अपने फुट में प्रेशराइज करके कोई पादा नहीं है न्यूटल कर लिया ब्रेग अप्लाइड है अब आगे जैसे सिट्वेशन अराइज होगी आपको दिखाऊंगा थोड़ा साथ ट्राफिक सा सिट्वेशन हो सकती है इस तरह से मुव्मेंट होगा अभी देखिए यह अप्लाई करूंगा क्योंकि सिग्नल रीन हो चुका है आगे जैसे मुव्मेंट होगा प्राफिक का प्राइब कर चुका हूं आगे मेरे वाश पेस है राइट वाली लिन में आ गया हूं मैं और देखिए क्लच का यूज क्या फिर से प्रेस किया मैंने अभी कंप्लीट रिलीस कर दिया क्योंकि आगे देखिए 10 की स्पीड में अप्रॉक्स मूव्मेंट हो रखा है सेकेंड लेकिन मेरे को पर ना पड़ेगा फिर से फिर्स यह अप्लाई किया तो डॉन इसलिए करना पड़ा क्योंकि आगे का जो मूव्मेंट है बस स्टॉप हो गई है दोनों तरफ अगर आप देंगे दोनों तरफ बस टॉप हो यह तो पीछे जान सिच्वेशन हो गई है अभी सब्सक्राइब करना पड़ा है और यह जो बंपर टू बंपर सिच्वेशन हो जाती है ट्राफिक सिच्वेशन हमें अपनी कार को मूव करना होता है जैसे हमारा मूव्मेंट यह देखिया आगे साइकल थी तो मैं स्लोडाउन रखाता एक्दम स्टॉप ता इसे ब्रेक प्रेक्षण करें अब अब यहां रखना है जैसे मेरे को आगे सिच्वेशन ठीक दिखेगी फिर मां मूव करना है स्टार्ट करूंग अपनी कार को जैसे मूव्मेंट आई पाइक राइड साइड से आ रही है और मेरे को ध्यान रखना है यह कार भी एंटर करेगी अभी कार के लिए स्पेस दिया है अब मैं अपनी कार को इसके पीछे फॉलो कर लोगा अब देखें क्लच का यूज्ड मेरा क्लच रिलीस कर रहा हूं फिर से प्रेस कर रहा हूं पर से मेरे को स्पेस मिलेगी तब मैं स्पीड लूँगा या पिकप लूँगा तो अब देखिए इस सिच्वेशन में मैंने क्लच को रिलीस किया हूँ है और अपनी कार को मूव कर रहा हूं है कि विग्रीज हो घूए ट्रेंटी की आगई 15 अप्रोक्स आ गई तो मैंने 2nd कयर अप्लाई कि था बट मेरे को लगह नी रागी चाथ कि सपीड अब यह ले पाऊंगा अभी 10 से 15 कि प्रेस कर रहा हूं पर रिलीस कर रहा हूं तो यूज होगा रखी थी पर्स लेना पड़ा क्यूंकि आर अल्मोस टॉप है टेंसे भी बिलो हो गई है अब नोटिस किया था कि बस राइड के तरफ आएगी मैंने डिपर लगाते वे उनको आगे बढ़ा लिया हूं तो यह अपनी कार को यह क्लश को रिलीस कर दिया है अब थोड़ी सी स्पेड मिली है थोड़ी से आगे बढ़ाने के लिए मैं 20 की स्पीड में आगे कार बढ़ा रहा हूं देखिए अब एक्सेडर से कंट्रोल कर रहा हूं सिर्फ में क्लश का मूवमेंट इभी विल्कुल भी नहीं है कार की स्पीड आगे वाली कार की हो सकता है 20 एप्रॉक्स होगी मेरी भी 20 है इस तेंस अलमोस्स सेम है और मैं च चलाते हैं यह ऐसी सिच्वेशन होती है कि आपने एक तम सटन ब्रेकिंग करनी पड़ा लगती है उन्हें किसी प्रेक अप्लाई की तो मेरे को भी अप्लाई करनी पड़ी देखिए बीच में टूलर आया अब मेरे पार स्पेस हो गई तो मैंने एक्सरीड आप्रेस करके आ सार होते हैं है और हमारा फू पौंव में होता है अगे वाली कॉमप्लीटिल आगे वाली कार फे डिपेंड होता है या ट्रränफिक पो डजिबंड हूता है उसके एको प्रवेंट करते हैं अपनी कार में के मेरे पास नहीं है 2 वेस्पिड होस्ट करने का आप्षन मिलेगा या राइक करने का टाकी में एक बनें ब्रیकिंग करूँगा यच्ञंनी ने करते हैं हम अगर हम इस तरह से कर को मूब्ध करते हैं करा है तो मैं अपनी था तो कि अपनी कार रहा हूं नहीं है बट स्लो मूविंग है बहुत ज्यादा ट्राफिक नहीं है बट वी लर है तो देखेंड गीर भी आपकार को करना होगा अपने पूट का आप मेरे पूट मूवमेंट नोटिस करिए गाप जैसे मेरे को रिक्वार्मेंट पढ़ आए गीर शिफ्टिंग करना पढ़ आए तो अगर फॉर्स गियर में तो सिर्फ से भी स्लोडाउन हो जा रहा नहीं तो एकदम कम्लीट इस्टॉप करना ब करता तो मेरे को सकता है तो मेरे को करना पड़ता निक तो बंद हो जाती कार को करना होता अब यहां पर आगे जैसे जैसे मुवमेंट होगा उसके अक्रडिंग में अपनी कार को मूव कर रहा हूं कि वाटर लॉग है कोई भी कारो चैट्टू विलरो सब स्लो मूविंग में जाएंगे तो मेरे को भी कंडिशन वैसे ही होगी करना पड़ेगा मेरे को स्पेस दिख गी है तो मैं थर्ड ये लगा लिया हूं आगे सिचुशन ऐसी थी कि कार मूव हो रही थी करना पड़ेगा तो मेरे को डाउन च्पर ना पड़ेगा तो मेरे को डाउन्च रणा पड़े जाएगा तो अब अब इसट्वेशन ऐसी है कि स्लो मूविंग है तो आप देखिए ना ब्रेक की यूजर आ रही है क्योंकि मैं एक्सिट्र से स्पीड को कम कर ले रहा हूं या इंक्रीज कर ले रहा हूं लेकिन जैसे यह यह देखिए भी टर्निंग आई मैं क्या करना पड़ा डाउन्शिप सेकेंड लिया कार की स्पीड जो है 20 से भी विलो हो गई थी टर्निंग थी इसलिए और आगे सिच्वेशन देखते वे स्प होता हुआ ट्राफिक दिख रहा है तो मैं डाउन्शिप्ट करूंगा यह देखिए 20 से बिलो स्पीड जैसे ही आई डाउन्शिप्ट कर लिया मैंने सेकेंड कियर में अब अकॉर्डिंगली मूव कर रहा हूं जैसे जैसे ट्राफिक आगे का मूव हो रहा है इसके हिसाप स स्पीड करना होता है और कि कितनी स्पीड में हमारी कार और उसके अगरें इसाफे हिसाप से नहीं पड़े हैं आगे वाली कार की स्पीड में अपने जज्जमेंट रखनी है अपनी में रखनी है प्रेश करें ऑगर स्टारोब कर सकते हैं और अगर चल रहे हैं प्रेस करके थोड़ी सी स्पीड इंक्रीज कर सकते हैं और किस तरह से आपकी अपने कार का मुवमेंट यह देखिए मेरे को दाउन स्टेकन्ड गीर करना पड़ा और स्टो अप्रक हुए है टैंस से भी बिलोई स्पीड आगी थी मैंने को फिर से फिर्स येर लेना पड़ा तो तो फिर मैं मूब करना स्टाट कर दूँगा तो जैसे सिच्वेशन आगी कि ट्राफिक की दिखती है उसी के अगर गियर चेंज होता है या स्पीड कंट्रोल होती है जब स्पीड अगर वहारी डाउन होगी उ अगर उसके अकॉर्डिंग करना पड़ेगा तो फ्रेंट्स आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी पसंद आई होगी यह पसंद आई है तो लाइक करें कमेंट में कुछ कहना चाहते हैं पूछना चाहते तो कमेंट करें और चैनल अब तक आपने सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लें थैंक यू फ्रेंट्स गुडडे ड्राइव सेफली एंड टेक क्या